नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। मैं Sangeeta from LearnoHub, the free learning platform, जहां आप पढ़ सकते हैं math science SST absolutely free at LearnoHub.com। बच्चों, आज हम डिस्कस करेंगे NCERT solutions for class 9। Topic हमारा है the story of village Palampur, question number 1 to 7। चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं हमारा आज का chapter economics class 9 chapter 1 का फर्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है। Every village in India is surveyed once in 10 years during the census and some of the some of details are presented in the following format. Fill up the following based on information on Palampur. देखिए, हर विलेज का सर्वे होता है किस टाइम में, जब एवरी 10 इयर्स, ठीक है, सेंसस, जब जिस समय सेंसस जनगणना जो है वो की जाती है उस टाइम में जनगणना किस समय में की जाती है, एवरी 10 इयर्स पे, ठीक है। तो उस समय में हर गांव का सर्वे होता है, ठीक है। यहाँ पर आपको एक फॉर्मेट होता है, उसको फिल किया जाता है, ठीक। इन्फॉर्मेशन ली जाती है जब जनगणना वाले आते हैं, सेंसस वाले आते हैं, घर घर जाते हैं और वहाँ पर वो इन्फॉर्मेशन लेते हैं, फॉर्मेट बना होता है, उसके बेस पर वो उसे फिल करते हैं। अब यहाँ पर आपने पालमपुर विलेज के बारे में पढ़ा है, ठीक है, तो पालमपुर के बारे में पढ़ा है, फॉर्मेट दिया हुआ है, आपको उसे फिल करना है, ठीक। सबसे पहले लोकेशन बताना है, total area of the village बताना है, लैंड यूज़ बताना है एंड फैसिलिटी बताना है कि वहाँ पर क्या-क्या फैसिलिटीज़ हैं, ठीक है। फैसिलिटीज़ में educational, medical, market, electricity supply, communication, nearest town, ये आपको बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले बात करेंगे हम लोकेशन की। लोकेशन देखें तो पालमपुर विलेज जो है वो well connected with neighbouring village Raiganj, ठीक है, जो कि 3 किलोमीटर पे, उससे ये वेल कनेक्टेड है। साथ ही साथ एक स्मॉल टाउन शाहपुर से ये कनेक्टेड है, ठीक। अगर वैसे भी देखें तो ये एक कह सकते एक कहानी है बस एक तरह से, जो कि वेस्ट यूपी बुलंदशहर डिस्ट्रिक्ट से ली गई है, ठीक है। चलिए, ये हो गया आपका, मतलब ये एक काल्पनिक विलेज ही है पालमपुर, ठीक है। रियल जो पालमपुर है वो कहीं और है, ठीक। तो ये आपका इसकी लोकेशन हो गई, आपके इस चैप्टर के अकॉर्डिंग आपको देना है। फिर आता है आपका total area of the village, ये है 226 hectare of the land, of land, ठीक है। तो ये पूरी लैंड जो है वो कितनी है, two hundred, uh, 226 हेक्टेयर। अब इसमें लैंड यूज़ जो है हेक्टेयर में आपको बताना है, तो इरिगेटेड लैंड जो है वो 200 हेक्टेयर है, और उसके बाद अनइरिगेटेड में आता है, जैसे कि, अ, अनइरिगेटेड है जिसके बारे में डिटेल नहीं दिया है, बाकी उसके अलावा कुछ और एरिया आता है जैसे कि ग्रेजिंग है, पॉन्ड है, ठीक है, ये सारी चीज़ों के लिए भी लैंड चाहिए रोड वगैरह के लिए, तो वो आता है 26 हेक्टेयर।
ठीक है, तो आपका ये टू टू ट्वेंटी सिक्स जो है वो कंप्लीट हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर इरिगेशन की फैसिलिटीज जो है वो अच्छी है, इसलिए पूरा 200 हेक्टेयर्स जो है वो क्या है, इरिगेटेड है एरिया। ठीक है, ये हो गया। फैसिलिटी में हम लोग देखते हैं तो यहाँ पर एजुकेशनल फैसिलिटी देखेंगे तो दो प्राइमरी स्कूल हैं, साथ ही साथ एक गवर्नमेंट हाई हाई स्कूल है यहाँ पर। ठीक है, मेडिकल फैसिलिटी में देखें तो गवर्नमेंट प्राइमरी हेल्थ सेंटर है और एक प्राइमरी डिस्पेंसरी है। मार्केट मार्केट जो यहाँ का है वो साथ ही साथ यहाँ के लोग जो हैं चीज़ों को ख़रीदने के लिए, बेचने के लिए, जो पड़ोस का हमने देखा स्मॉल टाउन शाहपुर और जो थोड़ी दूर पर रायपुर जो इनका विलेज है, रायगंज, सॉरी रायगंज जो विलेज है वो है। ठीक है, मार्केट के लिए। इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई की बात करें तो लगभग सभी घरों में इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन है। कम्युनिकेशन के लिए देखें तो टेलीफोन है। नियरेस्ट टाउन की बात करें तो अभी हमने देखा नियरेस्ट टाउन क्या है, शाहपुर है। ठीक है, ये हो गया इन, इसकी इंफॉर्मेशन जो कि यहाँ पर फॉर्मेट दिया है उसके बेस पर हमें इसे फिल करना है। ठीक है, चलिए बच्चों देखते हैं question number two. Question number two हमारा है, modern farming methods require more inputs which are manufactured in industry, do you agree? Question क्या कह रहा है, मॉडर्न फार्मिंग मेथड जो होते हैं वो ज़्यादा मोर रिक्वायर इनपुट्स, किसका, जो चीज़ें जो है इंडस्ट्री में बनती हैं ऐसी चीज़ों की वो ज़्यादा डिमांड करते हैं। क्या आप इससे एग्री करते हैं? बिल्कुल एग्री करते हैं। मॉडर्न फार्मिंग मेथड जो है उससे क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा फसल जो है वो हमको मिलती है। अब उसके लिए क्या है, इंडस्ट्री में बनी हुई चीज़ें जो होती हैं, जैसे हम देखते हैं ट्रेडिशनल तरीके से अगर खेती की जाती है, ठीक है, तो वो क्या है, वो बारिश पे डिपेंड होते हैं। ठीक है, उन मशीनों का यूज़ नहीं करते, वो डिपेंड होते हैं कि उनके उनके यहाँ जो इरिगेशन होगा वो बारिश के ज़रिए होगा। ठीक है, इसके अलावा क्या है कि फर्टिलाइजर्स वगैरह क्या है वो नेचुरल जो है उनका यूज़ करते हैं। ठीक है, जो हम देख रहे हैं मॉडर्न फार्मिंग है, इसमें क्या है जो फर्टिलाइजर्स जो है इंडस्ट्रीज़ में बनते हैं उनका लोग यूज़ करते हैं। ठीक है, तो यानी कि ये चीज़ सही है कि जो मॉडर्न फार्मिंग मेथड है वो ज़्यादा से ज़्यादा वो उन इनपुट की डिमांड करते हैं जो कि इंडस्ट्री में बने होते हैं। ठीक है, जैसे केमिकल फर्टिलाइजर्स हो गए, पेस्टिसाइड्स हो गए, पंप सेट वगैरह, ठीक है, ट्यूबवेल वगैरह है, ठीक है, farm machinery, electricity, H V Y seeds जो हैं जो कि ज़्यादा ज़्यादा उपज के लिए यूज़ किए जाते हैं, हाई यील्ड वेराइटी सीड्स। ठीक है, वाटर सप्लाई, तो जहाँ भी ये सीड्स यूज़ होते हैं तो वो ज़्यादा ज़्यादा पानी की भी डिमांड करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा फर्टिलाइजर्स की भी डिमांड करते हैं, और वो सारी चीज़ें जो कि क्या है इसमें हम देखते हैं सारा प्रोसेस जो होता है वो मशीनों के द्वारा होता है, जिससे क्या है फसल भी ज़्यादा मिलती है और काम भी जो है जो है मशीनों का यूज़ किया जाता है, जिसकी वजह से काम भी जल्दी होता है। इसका रिजल्ट क्या होता है? रिजल्ट ये होता है कि सेम लैंड पर अगर ट्रेडिशनल तरीके से खेती की जा रही है और मॉडर्न मेथड से की जा रही है, तो मॉडर्न मेथड जो है उससे क्या है ज़्यादा से ज़्यादा क्रॉप जो है वो मिलती है, ग्रेन्स मिलते हैं और साथ ही साथ जल्दी मिलते हैं। ठीक है, ये इसका फ़ायदा रहता है। As a result the same piece of land would now produce for larger quantities of food grains than was possible earlier. Higher yield were possible only from a combination of HVY seeds, irrigation, chemical fertilizers, pesticides, etc. ठीक है, तो आई होप कि ये आंसर जो है वो आपको समझ में आ गया होगा। चलिए बच्चों देखते हैं question number three. Question number three हमारा है how did the spread of electricity help farmers in Palampur. Question क्या कह रहा है, स्प्रेड ऑफ इलेक्ट्रिसिटी पालमपुर के जो फार्मर्स हैं उनके लिए, उनके कैसे हेल्प करता है, ठीक है। तो पालमपुर के फार्मर्स हों या फिर कहीं के भी फार्मर्स हो, इलेक्ट्रिसिटी जो है वो सभी को उससे बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता है। अब देखिए सबसे पहले अगर हम देखें फार्मर्स के लिए क्या है, उनके लिए खेती ज़रूरी है। खेती के लिए क्या है, सिंचाई सबसे पहले आती है, ठीक है। तो अगर, अ, उसके लिए रेन पर ही डिपेंड रहे तो रेन कब हो रही है, कभी हो रही है, कभी नहीं हो रही है, कभी देर से मानसून आ रहा है, क्योंकि मानसूनी रेन हमारे यहाँ होती है, ठीक है। तो मानसूनी रेन जो है कभी हो रही, कभी नहीं हो रही, कभी देर से हो रही है, ये सारी चीज़ें रहती है। तो अगर इलेक्ट्रिसिटी है तो उससे हम देखते हैं ट्यूबवेल वगैरह का यूज़ करते हैं फार्मर्स, जब उसका यूज़ करते हैं, ठीक है, तो क्या है कि फसल भी अच्छी होगी, कि सिंचाई अच्छी हो गई तो फसल भी अच्छी हुई। अच्छा, उसके साथ ही साथ क्या है कि बाकी के भी काम जो हैं उसमें मशीनों का यूज़ होता है, उसमें उनको, आ, उनके आगे के जो भी प्रोसेस होते हैं, तो उससे क्या होता है काम जो है वो जल्दी होता है, फसल भी अच्छी होती है, वो जल्दी भी होती है। तो यही सेम चीज़ क्या है पालमपुर के साथ भी है कि वहाँ पर, पर इलेक्ट्रिसिटी है जिसकी वजह से सिंचाई अच्छी होती है, और बाकी के भी जो, अ, बाद में कटाई वगैरह के लिए भी जो मशीनें चाहिए होती हैं वो सारी चीज़ें यहाँ पर यूज़ होती हैं, जिससे फसल जो है वो अच्छी होती है। और हमने देखा कि पालमपुर में मैक्सिमम लोग जो हैं वो साल में ए, दो से तीन खेती करते हैं, ठीक है। चलिए आइए देखिए, people saw that the electric run tubewells could irrigate much larger, larger areas of land more effectively, also to grow more than one crop on a piece of land during the year is known as multiple cropping, ठीक है। तो, अ, वन ईयर में जो, अ, एक से ज़्यादा, ज़्यादा फसलें जो है जब जहाँ पर मिलती हैं तो उसे क्या करते हैं, मल्टीपल क्रॉपिंग। और हमने देखा पालमपुर में मल्टीपल क्रॉपिंग जो है वो काफ़ी लोग करते हैं, ठीक है। Uh, it is, uh, it is the most common way of increasing production on a given piece of land, ठीक है। तो ये आंसर कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट हम आते हैं question number four. Question number four हमारा है it is important to increase the area under irrigation why. Question क्या कह रहा है कि अंडर इरिगेशन एरिया जो है वहाँ पर क्या है कि उसे इंक्रीज करना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों? तो देखिए सेम वही चीज़ कि पालमपुर है या कहीं भी कोई भी गांव है, अगर अंडर इरिगेटेड एरिया है तो वहाँ पर क्या है इरिगेशन जो है वो बहुत ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है? क्योंकि एक तो हम देखें कि जो भी लोग गांव से जुड़े हुए हैं, ठीक है, गांव में जो लोग रहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं उनका लाइवलीहुड क्या है, वैसे तो हम कंट्री में ही देखें, ठीक है, इंडिया में ही देखें तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं वो एग्रीकल्चर से जुड़े हैं, ठीक है। और गाँव में देखें तो लगभग हर फैमिली जो है वो एग्रीकल्चर से जुड़ी हुई है, ठीक है। एग्रीकल्चर चाहे वो दूसरों के खेतों में काम कर रहे हैं चाहे अपनी लैंड पर काम कर रहे हैं, लेकिन वहाँ पर क्या है मैक्सिमम लोग जो हैं वो एग्रीकल्चर से ही जुड़े हैं, ठीक है, वही उनका क्या है लाइवलीहुड है। तो उनके लिए इरिगेशन जो है वो बहुत ही ज़रूरी है। मानसून, फिर वही चीज़ कि मानसून जो है कि कभी देर से आ रहा है, कभी नहीं आ रहा है, ठीक है, कम आ रहा है, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो उसके लिए इरिगेशन जो है बहुत ज़रूरी। इरिगेशन अच्छा होगा तो क्या है, प्रोडक्शन भी अच्छा होगा, प्रोडक्शन अच्छा होगा तो उससे क्या होगा कि एक तो इनका लाइवलीहुड जो है वो सही से चलेगा, और साथ ही साथ कहते हैं कि जब फसल अच्छी हो रही है तो जो फार्मर्स हैं वो क्या होते हैं, इनकरेज होते हैं इससे, ठीक है। Farming is the main production activity in Palampur. 75% of the people who are working are dependent on farming for their livelihood. ठीक है, farmers are dependent on the erratic monsoon season and if the rainfall is less, farmer are bound to suffer a major loss. ठीक है, तो अगर फसल बारिश अच्छी नहीं होगी तो फिर क्या होगा, फसल अच्छी नहीं होगी तो उनको लॉस होगा। अब काफ़ी फार्मर्स जो होते हैं वो क्या करते हैं कि उन कुछ तो होते हैं कि उनके पास पैसे हैं उससे खेती कर रहे हैं। बहुत सारे फार्मर्स ऐसे ऐसे होते हैं जो कि सीड, पेस्टिसाइड्स, फर्टिलाइजर्स, इन सब के लिए क्या करना पड़ता है कि उन्हें लोन लेना पड़ता है। कई बार वो लोग मनी मनी लेंडर से ही ज़्यादातर लेते हैं, जहाँ पर इंटरेस्ट रेट भी अच्छा देना होता है अच्छा खासा। तो वहाँ क्या है कि अगर फसल ख़राब हो जाती है, इरिगेशन अच्छा नहीं मिला, फसल ख़राब हो गई, तो उससे उनका बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। तो ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। That's why additional facility of our irrigation is very important for farmers and farming, ठीक है, दोनों के लिए ज़रूरी है। With good irrigation the production will also be good, due to which the farmers will get encouragement and cooperation, ठीक है। तो ये भी आंसर जो है वो आपका यहाँ पर कंप्लीट होता है। चलिए बच्चों देखते हैं question number five. Question number five हमारा है construct a table on the distribution of land among the 450 families of Palampur, ठीक है। पालमपुर में 450 फैमिलीज के बारे में दिया हुआ है। यहाँ पर आपको टेबल जो है वो फिल करनी है। वन साइड पे फैमिलीज है एंड अदर साइड पे आपको लैंड है। आपको बताना है 150 फैमिलीज जो है वो दलित की है, 240 फैमिलीज अलग, ठीक है। नेक्स्ट आपका है 60 फैमिलीज। तो इस तरह से इसको डिवाइड किया गया है। तो 150 दलित जो है उनके पास क्या है, कोई लैंड नहीं है। बाकी 240 फैमिलीज जो है उनके पास लेस देन 2 हेक्टेयर्स, ठीक है। तो उस 2 हेक्टेयर से भी कम उनके पास ज़मीन है, जो कि क्या है, सिर्फ उनकी ज़रूरतों को पूरा करती है और कई बार उनकी ज़रूरतें भी उससे पूरी नहीं हो पाती। 60 फैमिलीज़ जो हैं उनके पास 2 हेक्टेयर से ज़्यादा लैंड है। ये क्या करते हैं, इनकी ज़रूरतें भी पूरी होती हैं और उसके अलावा ये इनकी जो क्रॉप होती है उसे वो बेचने का भी काम करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया, आ, कह सकते हैं कि डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो किस तरीके से है। चलिए बच्चों देखते हैं question number six. Question number six हमारा है why are the wages for farm labours in Palampur less than minimum wages, ठीक है। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पालमपुर के जो फर्म लेबर्स हैं उनका उनको।
मिलता है, उनका जो वेतन मिलता है वो मिनिमम वेजेस से भी कम क्यों है। तो मिनिमम वेजेस से कम क्यों है, उसका सबसे बड़ा एक रीज़न ये होता है, कहीं भी अगर हम देखें तो एक तो पॉपुलेशन ज़्यादा है या कह सकते हैं काम करने वाले ज़्यादा हैं, बट वैकेंसी जो है वो कम है, तो इस वजह से जो मिनिमम वेजेस है उससे कम वेज वहाँ पर मिलता है। ठीक है, the minimum wages for a farm labour set by the government is rupees one fifteen April two thousand eleven, जो हमने यहाँ पर पढ़ा इस चैप्टर में। पर डे, पर डे क्या है कि रुपीज़ वन फिफ्टीन मिलना चाहिए, 2011 की बात कर रहे हैं हम लोग यहाँ पर। बट फ्रॉम, बस, but farm labour, but ठीक है, यहाँ पर आपका फर्म लेबर होगा।
Farm labour.
ठीक है,
Farm labour.
Get only rupees 80. Heavy competition for work among the farm laborers in Palampur, so people agree to work for lower wage. ठीक है, तो यहाँ पर क्या है कि काम करने वाले लोग ज़्यादा हैं, काम जो है वो उतना ज़्यादा नहीं है और उन्हें काम जो है वो चाहिए, कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, यानी कि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है या लोगों को काम चाहिए। देखिए खाली बैठने से अच्छा उनको लग रहा होगा कि कुछ ना कुछ मिल जाए। ठीक है, 115 ना सही तो एटलीस्ट एटी, एटी रुपीज़ तो उनको पर डे मिल रहा है, है ना, खाली बैठने से तो बेटर है। तो इसलिए लोग जो है कि वो एक्सेप्ट कर लेते हैं, अगर उन्हें मिनिमम वेजेस से भी कम मिल रहा है उसे भी वो एग्री कर लेते हैं। तो इसी वजह से पालमपुर में जो मिनिमम वेजेस है लेबर्स का, उससे भी कम पे लोग जो हैं वो काम कर रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट हमारा है क्वेश्चन नंबर सेवन। क्वेश्चन नंबर सेवन हमारा है, in your region talk to two labourers, choose either farm labourers और लेबर्स वर्किंग एट कंस्ट्रक्शन साइट्स। ठीक है, what wages do they get, are they paid in cash or kind, do they get work regularly, are they in debt. ठीक है, कई क्वेश्चन इसी में एक साथ है। आपको क्या करना है, आपकी जो लोकेशन है आसपास आपको दो लेबर, लेबर्स जो हैं उनसे बात करना है, चाहे वो फर्म लेबर्स हों या फिर कहीं कंस्ट्रक्शन साइट, साइट पर काम करने वाले लेबर्स हों, उनसे बात करना है। उनके जो वेजेस जो उन्हें मिलते हैं, उनका जो वेतन मिलता है वो आपको पता करना है, किस टाइप से पाते हैं, उसके बदले में वो सामान, अनाज मतलब गुड्स जो है वो पाते हैं या फिर कैश में पाते हैं। ठीक है, उसके अलावा क्या है, क्या वो रेगुलरली वर्क उन्हें मिल जाता है। दूसरा नेक्स्ट उसमें है आर दे इन डेप्ट, क्या वो कर्ज में है। ठीक है, चलिए समझेंगे। सबसे पहले कि, आ, इसके आंसर की बात करें तो देखिए एरिया वाइज चीज़ें जो हैं वो चेंज होती हैं। ठीक है, हर जगह ज़रूरी नहीं कि मैं हमारे हम लोगों के जो लोकेशन पे जो चीज़ें होंगी वही आपके में होगी या फिर आपके में है वही आ, कोई और पर्सन जो है उसके लोकेशन पे होगी। तो वो लोकेशन वाइज चीज़ें जो हैं वो चेंज होती हैं, स्टेट वाइज लोकेशन वाइज चीज़ें चेंज होती हैं। तो यहाँ पर फिर भी हम लोग एक बेसिक सा कुछ मान के डिस्कस यहाँ पर कर लेते हैं, बाकी आप अपने एरिया के अकॉर्डिंग लिख सकते हैं। ठीक है, our location Ramesh and Rita, दो लोगों से हम लोगों ने बात किया, जहाँ पर क्या है कि उनको 150 रुपीज़ जो है, ठीक है, वो मिलता है, यानी कि कैश में मिलता है। रमेश और रीता जो कि कंस्ट्रक्शन साइट पर काम करते हैं, उन्हें कैश में 150 रुपीज़ जो है वो पर डे मिलते हैं। ठीक है, क्वेश्चन हमारा यही था कि दो से बात करनी है, किस तरीके से उन्हें कितना मिलता है और साथ ही साथ कि आ, किस तरीके से मिलता है, ठीक है, ये आपको बताना है। तो उन्हें क्या है, कंस्ट्रक्शन साइट पर वो काम करते हैं, वन फिफ्टी रुपीज़ मिलते हैं। अब मिनिमम वेजेस जो है गवर्नमेंट के द्वारा अगर हम देखा जाए तो, तो 2021 या 22 की बात करें तो 300 के आसपास है, ठीक है, two ninety three, two sixty seven इस तरीके से मिनिमम वेजेस हैं। और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि उनको जो मिलता है वो वन फिफ्टी रुपीज़ जो है वो पर डे मिलता है, यानी कि मिनिमम वेजेस से कम इनको मिलता है इस कंस्ट्रक्शन साइट पर। काम भी जो है वो उनको हमेशा नहीं मिलते हैं, ठीक है, रेगुलरली उनको काम नहीं मिलता है और इतना कम मिलता है जिसकी वजह से वो क्या है, उनसे हम लोगों ने जब बात की तो पता चला कि वो डेप्ट में है, क्योंकि खर्चे जो हैं, खर्चे तो काफ़ी ज़्यादा हैं, ठीक है। अब उन्हें तो पूरा करना है, काम इनको रेगुलरली मिल नहीं रहा है, मिनिमम वेजेस से कम मिल रहा है, तो जाहिर सी बात है कि इनको अपने कामों के लिए कहीं ना कहीं से पैसे जो हैं वो लेने पड़ते हैं। ज़्यादातर ये लोग क्या करते हैं, मनी लेंडर से लेते हैं, वहाँ पर क्या है इंटरेस्ट रेट भी ज़्यादा लगता है, तो उसकी वजह से क्या है कि वो क्या है कि डेप्ट ट्रैप में वो फंसे हुए होते हैं, या फिर उनके डेप्ट, डेप्ट जो है वो, आ, कर्ज में वो फंसे हुए हैं, ठीक है। तो I hope कि ये आपको सारे आंसर जो हैं वो यहाँ तक क्लियर हो गए। तो बच्चों इस तरह हमारा आज का वीडियो कंप्लीट होता है। इस चैप्टर के बाकी क्वेश्चन के लिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एट LearnoHub। LearnoHub फ्री है पर बेस्ट है।